नमस्कार दोस्तों, buy sell signal software में आप सभी का फिर से स्वागत करते हैं। आज हम चेक करेंगे software में काम कैसे करते हैं, कौन सा ट्रेड सही रहता है और कौन सा गलत रहता है, वो हम आज चेक करेंगे। अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर हम फ्री में आपको कुछ ना कुछ लाइव करके कुछ ना कुछ प्रॉफिट करवाने की कोशिश करते रहते हैं। आइए देखते हैं software में काम कैसे करते हैं। जैसे कि यहाँ एक ग्रीन कलर का एरो बना है, उसको बाई सिग्नल बोला जाता है, और ये जो रेड कलर का डाउन साइड एरो बना है और उसके ऊपर प्राइस लिखी है, उसको सेल सिग्नल बोला जाता है। पर बहुत सारे software के अंदर आपको फेक सिग्नल मिल जाते हैं और आपको पता नहीं चलता है कि ये बाई में काम करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए, क्योंकि साइडवे के वजह से आप गलत डिसीजन, गलत सिग्नल ले लेते हैं। पर यहाँ आपको परफेक्ट ट्रेड मिलने का, देने का कोशिश software करता है। जैसे मैं एग्जांपल आपको दे देता हूँ कि बाई सिग्नल मिला है, बाई के बैक में एक देखिए तो एक ऊपर की साइड का ट्रायंगल मिला है। इसका मतलब ये होता है कि ये बाई सिग्नल है वो परफेक्ट है। कौन सा ट्रायंगल मैं उसके ऊपर राउंड करके दिखाता हूँ, ये रहा राउंड, ये देखिए ये ट्रायंगल होना चाहिए तो ही हम बाई के अंदर काम कर सकते हैं। दूसरा वेरिफिकेशन हमारा सीट नंबर टू रहेगा। सीट नंबर टू में हमें चेक करना होता है कि यहाँ जो ट्रेड चल रहा है बाय वाला, वो ये ट्रेड लाइन से ऊपर होना चाहिए। देखिए यहाँ ट्रेड लाइन बनी है, ट्रेड लाइन से ऊपर है, तो मतलब कि ये हुआ कि ये दोनों सीट से वेरीफाइड ट्रेड था। तो इस आपको इसमें डेफिनेटली काम करना चाहिए और ये अच्छा प्रॉफिट आपको देगा। ये सेल सिग्नल है, परफेक्ट है, उसका रीज़न तो मैं आपको बता दूं कि सेल सिग्नल के बैक में एक डाउन साइड एरो बना है, इसलिए ये परफेक्ट सीट नंबर वन से है, पर सीट नंबर टू से ये वेरीफाइड ट्रेड नहीं था। तो इसमें जैसे भी प्रॉफिट हो तुरंत निकलिए। क्यों वेरीफाई नहीं था? क्योंकि ये जो सेल आया था वो ट्रेड लाइन से ऊपर ट्रेड कर रहा था, हमें नीचे ट्रेड करना चाहिए। देखिए मैं एग्जांपल के थ्रू पर आपको बैक में जाकर दिखा देता हूँ। ये रही ट्रेड लाइन, जब सेल आया था तब ट्रेड लाइन नीचे थी, हमें सेल के अंदर ऊपर चाहिए, तो इतना सक्सेसफुल ये सिग्नल नहीं था, इसलिए आपको इसमें ट्रेड करिए, पर जैसे भी प्रॉफिट हो आपको रुकना नहीं है इस सिग्नल के अंदर, तुरंत निकल जाइए। या फिर यहाँ एग्जिट करवाया है वहाँ पर निकल जाइए, या फिर जैसे भी प्रॉफिट हुआ वैसे निकल जाइए। ये बाई था, सिग्नल परफेक्ट था, उसका रीज़न ये था कि बाई के बैक में एक ऊपर की साइड का कंफर्मेशन एरो था, इसलिए परफेक्ट था। यहाँ से जैसे डाउन साइड एरो आया मतलब कि आपको एग्जिट कर लेना है। अब कभी-कभी software के अंदर, आप मार्केट के अंदर बहुत मूवमेंट हो जाती है, मतलब कि सिल्वर के अंदर हज़ार पॉइंट चढ़ जाता है, nifty के अंदर दो हज़ार, banknifty के अंदर हज़ार पंद्रह सौ पॉइंट ऊपर चढ़ जाता है, एक या दो दिन होल्ड रहता है, ऊपर ही जाता है, तो आपको नया सिग्नल नहीं मिलता है कोई भी software के अंदर। पर यहाँ आपको बीस बीस में सपोर्ट मिलता रहता है। जैसे कि यहाँ बाई सिग्नल दिया, कंफर्मेशन दिया, आपने ट्रेड किया, अब आपको आगे जाकर एक टारगेट पर आप रुक जाते हैं क्योंकि उसका टारगेट बहुत छोटा रहता है, तो टारगेट पर आपको रुक जाता है। पर यहाँ आपको ये फैसिलिटी मिलती है कि आपको कंटिन्यू होल्ड बोलता है। जैसे कि थोड़ा आगे गया, आपको बोला कि ये और ऊपर जाएगा, आप होल्ड रखिए। थोड़ा आगे गया, फिर से आपको एक ऊपर की साइड का ट्रायंगल डाला, आपको सपोर्ट दिया, आपको कॉन्फिडेंस दिया कि ये और ऊपर जाएगा, होल्ड रखिए। फिर से आपको बोला और ऊपर जाएगा, होल्ड रखिए। जैसे जैसे वो आगे बढ़ रहा है वैसे वैसे आपको सपोर्ट दे रहा है कि और ऊपर जाएगा, होल्ड रखिए, और ऊपर जाएगा, होल्ड रखिए, और ऊपर जाएगा, होल्ड रखिए, और ऊपर जाएगा, होल्ड रखिए। और साथ में नीचे की तरफ आपका ट्रेलिंग स्टॉप लॉस भी ऊपर की तरफ प्रॉफिट बुक कर रहा है। देखिए येलो लाइन की जो लाइन है वो आपका ट्रेलिंग स्टॉप लॉस रहेगा। आज मार्केट काफ़ी डायरेक्टली गैप अप में खुला है, स्टॉप लॉस आपका यही है और थोड़े टाइम के बाद वन आवर के बाद शायद ये एक हज़ार अस्सी तक ले लेगा। तो ये ट्रेलिंग स्टॉप लॉस जैसे जैसे आगे जाता है वैसे वैसे आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगाते जाना है। कभी-कभी मार्केट के अंदर फेल सिग्नल मतलब कि फॉल्स भी होने की संभावना रहती है। ऐसा ज़रूरी नहीं होता है कि हर सिग्नल आपका हिट हो, 100% एक्यूरेसी मिले। पर यहाँ देखिए तब उस सिचुएशन में आपको क्या करना है, ये बाई सिग्नल दिया, परफेक्ट था, यहाँ तो आपको दो बार बोला गया ये और ऊपर जाएगा, होल्ड रखिए, यहाँ बोला और ऊपर जाएगा, होल्ड रखिए, उसके बाद यहाँ आपका एग्जिट बना। कभी-कभी आपको एग्जिट नहीं भी मिलता है, मतलब कि सिग्नल आने के बाद एग्जिट आता है, तो आपको सेल पर एग्जिट कर लेना है। अब यहाँ सेल आया, सेल दिया आपने, सेल किया क्योंकि सेल के बैक में डाउन साइड कंफर्मेशन एरो था, पर हमें मैंने बोला कि ये सीट नंबर टू से वेरीफाइड ट्रेड नहीं था। देखिए क्यों नहीं था, क्योंकि हमने साफ साफ बोला है कि ट्रेड लाइन सेल के अंदर ऊपर होनी चाहिए, पर यहाँ नहीं है। तो वैसे तो यहाँ गलत ही ये सिग्नल है, एक सीट नंबर टू से ये वेरीफाई नहीं था, मतलब कि इतना सक्सेसफुल ये सिग्नल नहीं है। फिर भी आपने अगर ट्रेड किया, अगर लॉस हो गया इसके अंदर, तो आपको ये जो बाई सिग्नल मिला है ये परफेक्ट नहीं था, पर उसकी नेक्स्ट कैंडल से ही आपको बोल दिया कि आप इसके अंदर ट्रेड कर सकते हैं। तो कभी-कभी ऐसा भी बनता है कि आपको पहले से सिग्नल परफेक्ट ना हो पर software को आगे जाकर पता लगा कि इसमें ट्रेड करना चाहिए तो इसमें आपको ट्रेड कर लेना है। पर यहाँ आपको लॉस हुआ है, इसलिए आपको इस सिग्नल के अंदर आपको यहाँ मान लीजिए 10 क्वांटिटी में काम किया तो इस सिग्नल में 20 क्वांटिटी कर देने हैं। अगर इस सिग्नल के अंदर आपके 50 क्वांटिटी में ट्रेड किया तो इस सिग्नल के अंदर आपको 100 क्वांटिटी काम करना है। तो आपका जो लॉस है वो इस सिग्नल आपको रिकवर करके देगा। अगर इनसे ज़्यादा कुछ जानकारी चाहिए तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, लाइव डेमो देख सकते हैं और फ्री में देखने के लिए हम वीक में 3 से 4 बार हमारे चैनल पर लाइव करते हैं, इसलिए आप हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। धन्यवाद दोस्तों।